इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Streamline Dr. Uri Capsule एक प्राचीन फॉर्मूले पर आधारित आठ हर्बल अर्क का संयोजन है, जिसकी आयुर्वेदिक प्रणाली में अनुशंसा और प्रशंसा की गई है। उच्च वात यानी कि वायु और कफ यानी कि जल के साथ पित्त यानी कि अग्नि मिश्रित स्थितियों में भी इसकी अनुशंसा की जाती है। ये जड़ी बूटियां सामूहिक रूप से सहक्रियात्मक तरीके से कार्य करती हैं और इस प्रकार यूरिक एसिड के स्तर को बनाए रखने में मदद करती हैं और गाउट के हमलों को होने से रोकती हैं। इसका सूजनरोधी गुण जोड़ों के दर्द, खिंचाव और मोच से राहत दिलाने में मदद करता है। यह मांसपेशियों के दर्द से राहत दिलाने में मदद करता है और प्रभावित क्षेत्रों की चयापचय दर में भी सुधार करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, रक्त में यूरिक एसिड के स्तर को कम करने में प्रभावी, जो गठिया का कारण बनता है। दो, अपने सूजनरोधी गुणों के कारण सूजन, जोड़ों के दर्द और गठिया गठिया के लिए उपयोगी है। तीन, जोड़ों के दर्द, खिंचाव और मोच से राहत दिलाने में मददगार। चार, सूजन, अकड़न और सूजन वाले जोड़ों को ठीक करने में मदद करता है। पाँच, मांसपेशियों के दर्द को कम करता है और प्रभावित क्षेत्रों की चयापचय दर में सुधार करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।